एंड्रॉयड मोबाइल की मदद से अगर आप हर तरह का गेम और एप्लीकेशन बनाना सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में घंटी बटन को याद करके प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो तुरंत ही आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाएगा।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप sketchware में project बनाते हैं, एप्लीकेशन बनाते हैं तो sketchware में बहुत सारे error, अलग-अलग टाइप का error और बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते रहते हैं। तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, आपको पता होना चाहिए अगर आप एप्लीकेशन बनाते हैं तो, ठीक है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, आपको बहुत कुछ नया चीज़ पता लगेगा और ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो नमस्कार दोस्तों, Aauraparti YouTube channel में आप सभी को बहुत सारा स्वागत है और मेरा नाम है गोपाल। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, ठीक है, बहुत सारे project में error आते रहते हैं। फायरबेस का जो स्टोरेज है उसको अगर आप कनेक्ट करते हैं तो error आता रहता है। और बहुत ये जो स्क्रीन का साइज है ना, बहुत सारे एप्लीकेशन मतलब project अगर हम इसमें बनाते हैं तो अलग-अलग मोबाइल में जो स्क्रीन का साइज होता है उसके हिसाब से सपोर्ट नहीं करता है। तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा आप कैसे क्या क्या कर सकते हैं जो सभी मोबाइल में सपोर्ट कर जाए। और एडमॉब का भी बहुत सारे प्रॉब्लम है, project रन नहीं होता है, तो इस तरह का बहुत सारे प्रॉब्लम्स है। तो ये सभी का बारे में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो इसीलिए दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम sketchware में चलते हैं। ये जो ये sketchware जो है ये प्ले स्टोर वाला sketchware है, ठीक है, ओरिजिनल sketchware Play Store में जो है ये वही वाला sketchware है। दोस्तों इसमें सबसे जो मेन ज़्यादा प्रॉब्लम है ना, जो मेन प्रॉब्लम है सबसे बड़ा वो ये है, अगर आप इसको फायरबेस में कनेक्ट करवाते हैं तो ये देखिए फायरबेस के साथ अगर आप इसको कनेक्ट करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फायरबेस का डाटाबेस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है स्टोरेज का। ओके दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ये जो project है रन करके दिखा देता हूँ। ये अभी कम्प्लीटली रन हो जाएगा, ठीक है। ये जो project मैं अभी रन कर रहा हूँ ये अभी कम्प्लीटली रन हो जाएगा, लेकिन अगर मैं इसमें फायरबेस का जो स्टोरेज है उसका इस्तेमाल करता हूँ तो इसमें error आता है। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये देखिए ये अभी इंस्टॉल करने के लिए बोल रहा है, तो इसको अभी मैं बैक कर दूंगा। तो आप चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैं अगर फायरबेस स्टोरेज को कनेक्ट करवाता हूँ, यहाँ से देखिए, यहाँ से मैं इसे लेता हूँ F S F Firebase storage, Firebase storage को ऐड कर दिया मैं, ठीक है, और कुछ भी नहीं, इसको मैंने बस ऐड कर दिया। और अगर मैं अभी इसको रन करता हूँ यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर मैं अभी इसे रन करता हूँ तो क्या दिक्कत आ रही, आ रहा है, देख देखिए यहाँ पे ये एरर शो कर रहा है। तो ये जो है ये कॉमन है दोस्तों, ये sketchware का फॉल्ट, देखिए टास्क यू आर आई इसका फॉल्ट है। तो इसका फॉल्ट क्यों है, जो sketchware जो बनाया गया है तो उस टाइम में एंड्रॉयड एक्स एंड्रॉयड टेन जो अपडेट हो गया था तो यहाँ पे अपडेट नहीं किया गया था, ठीक है। इसका जो कोड है इसका कोड अपडेट नहीं किया गया था। मतलब मेरा ये कहने का मतलब है दोस्तों, ये जो ये जो एप्लीकेशन है ना पूरा का पूरा sketchware, इसको जिन्होंने बनाया है तो इसके अंदर कोड है एप्लीकेशन को बनाने के लिए, मतलब ये एक एप्लीकेशन है और इसके अंदर एप्लीकेशन को बनाने के लिए जो कोड दिया गया है वो सभी कोड को तो एंड्रॉयड एक्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो शायद ये जो इसका जो कोड है ना, इसका कोड को एंड्रॉयड एक्स टेन में अपग्रेड करना भूल गया होगा, ठीक है, मेरे को ये लगता है, तभी जाके ये प्रॉब्लम दिखा रहा है। तो अगर sketchware नया अपडेट आता है तो ये फिक्स हो जाएगा, है ना। इसका नया अपडेट आने में और भी तीन चार महीने लगेगा। ओके दोस्तों, तो नया अपडेट आने तक वेट कीजिए, उसके बाद ये जो है, ये जो प्रॉब्लम आ रहा है ना, ये ठीक फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप कोई भी प्रोजेक्ट में, अगर आप फायरबेस स्टोरेज का इस्तेमाल करते हैं या फिर मेरा कोई प्रोजेक्ट में अगर फायरबेस स्टोरेज का इस्तेमाल किया गया है तो आपको क्या करना है, वो प्रोजेक्ट को आपको sketchware का जो ये वाला वेरिएंट है ना, प्ले स्टोर वाला वेरिएंट, इसमें इस्तेमाल नहीं करना है। ओके, इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है sketchware रेवोल्यूशन। sketchware जो रेवोल्यूशन अगर आपके पास है तो आप इसमें प्रोजेक्ट को अच्छे से रन करा सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। इसमें आपको दिक्कत आएगा फायरबेस स्टोरेज का, जैसे कि मैंने आपको बताया जिस टाइम इसको अपडेट किया जा रहा था तो शायद इसका जो डेवलपर है इसको अपडेट करना शायद भूल गया होगा, इसका जो कोड है बैकग्राउंड में इसका जो कोड है उसको शायद अपडेट करना भूल गया होगा, इसीलिए ये दिक्कत आ रही है। और भी बहुत कुछ है इसके अंदर प्रॉब्लम है, ठीक है, बहुत सारे प्रॉब्लम है, मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। तो दोस्तों आप नया अपडेट आने तक वेट कीजिए फायरबेस स्टोरेज का। अगर आपके आपका अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो एरर आएगा, आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं sketchware रेवोल्यूशन। अगर आपके पास ये एप्लीकेशन नहीं है तो आप स्केच स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मेरा बहुत सारे वीडियोस है उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं आसान तरीके से। इसका अपडेट वाला वेरिएंट आप मेरा वीडियो देखिए आपको मिल जाएगा, ठीक है। मतलब मेरा वीडियो लिस्ट चेक कीजिए, YouTube channel का वीडियो लिस्ट चेक कीजिए, आपको इसका अपडेट वर्जन मिल जाएगा। sketchware रेवोल्यूशंस इस नाम पे है।
और दोस्तों इसमें भी बहुत सारे प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है तो सब, सब अच्छा है, इसमें भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स है। मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, मतलब जब भी जब भी इस्तेमाल करता हूँ ना तभी एक एक करके निकल के आता है, ऐसा नहीं है जो मिल जाएगा। जब भी किसी कंपोनेंट का या फिर कोई किसी ब्लॉक का इस्तेमाल करते हैं ना तो उस टाइम मालूम पड़ता है जो इसमें इस ब्लॉक में प्रॉब्लम है या फिर इस ब्लॉक में प्रॉब्लम है, तो इस तरह से मालूम पड़ता रहता है, पहले से ही मालूम नहीं होता है दोस्तों। और हाँ, जो मेन प्रॉब्लम है, जो मेन प्रॉब्लम है दोस्तों, मेरे पास आ, पहले इससे रिलेटिव बहुत सारे कमेंट आते थे, आ, आता था, ठीक है, तो मैंने उस इस रिलेटिव वीडियो बना दिया था, तो इस बार भी फिर से बना रहा हूँ, आपको अगर मालूम नहीं है तो पता कर लीजिए। ओके दोस्तों, मैंने इस, इस विषय में वीडियो बनाया था पहले, अगर आपने नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, आप, आप यहाँ से पता कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक मोबाइल है, ओके, तो ये भी आपका मोबाइल है, तो आप यहाँ पे एप्लीकेशन बनाते हैं, यहाँ पे एक स्क्रीन का साइज दिया गया है, तो सभी का जो मतलब हर मोबाइल का स्क्रीन का साइज अलग-अलग होता है। दोस्तों थोड़ा सा ध्यान दे के सुनिएगा और थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। सभी मोबाइल का स्क्रीन का साइज अलग-अलग होता है, तो अगर आप इसमें एप्लीकेशन बनाते हैं तो ये आपका मोबाइल का स्क्रीन का हिसाब से बन जाएगा, लेकिन किसी दूसरे मोबाइल का या फिर किसी का किसी मोबाइल में स्क्रीन छोटा है, किसी का चौड़ा है, लंबा है, बड़ा है, किसी का नॉच है, किसी का नहीं है, तो उसमें ये सपोर्ट आपका एप्लीकेशन सपोर्ट ना करे, उसमें कट कट हो जाए, ठीक है, इसमें शायद उसमें कट हो जाए, कोई कोई लीनियर कट हो जाए, कोई लेआउट या फिर कोई टेक्स्ट जो है वो आधा अधूरा दिखे। आपको समझ में आ रहा है ना? मतलब आप इसमें आपने अपना मोबाइल में एप्लीकेशन को बनाया, बनाने के बाद आप उसको रन करके इंस्टॉल करके चेक कर लिया, अच्छे से चल रहा है। अगर उसी एप्लीकेशन को किसी छोटे मोबाइल में या फिर किसी दूसरा मोबाइल में जिसका स्क्रीन साइज डिफरेंट है, उसमें अगर आप उसको रन करते हैं तो उसमें जो है अलग टाइप का शो होता है, मतलब कट हो जाता है, ये जो टेक्स्ट है ना ये आधा दिखाई देगा या फिर नहीं दिखाई देगा, मतलब अलग-अलग तरीके से इस तरह का दिखाई देता है, ठीक है। तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं उसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए, जब भी आप बाहर की तरफ, जब भी आप बाहर की तरफ लेआउट को इस्तेमाल करेंगे ना, तो आपको ध्यान देना पड़ेगा यहाँ पे आप मैनुअली सेट ना करें। आप यहाँ पे मैनुअली अगर आप सेट करते हैं तो आप अपने मोबाइल के हिसाब से सेट कर रहे हैं, किसी दूसरे का मोबाइल का हिसाब से आप सेट नहीं कर रहे हैं। आप ये स्क्रीन का ऊपर छोड़ दीजिए, जिसका जैसा स्क्रीन है वो एप्लीकेशन वैसा बन जाएगा, ठीक है। और ऐसा करने के लिए आपको डिफ़ॉल्ट छोड़ना पड़ेगा। आपको यहाँ पे मैच पेरेंट या फिर वार्प कंटेंट जो लिखा गया है, ये दोनों का आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप यहाँ पे मैनुअली सेट ना करें, आप मैनुअली, मैनुअली आप तभी सेट कीजिए, ये जो ये मैनुअली सेट करते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप मैनुअली सेट कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं।
आप ये तभी, आप इसको तभी काम में ले सकते हैं इसका अंदर की तरफ। अगर आप इसका अंदर और के लीनियर लेते हैं तो इसका अंदर की तरफ आप काम में ले सकते हैं इसका, अगर आपको ज़रूरत है, ठीक है। अगर आपको ज़रूरत है तो आप इनसाइड मतलब अंदर की तरफ आप मैनुअली सेट कीजिए, लेकिन बाहर की तरफ आप ये दोनों का इस्तेमाल कीजिए। और एक जो है मैं दिखा देता हूँ आपको ये, ठीक है। और एक जो है दोस्तों आप इसका इस्तेमाल कीजिए, इसका इस्तेमाल करें, नहीं तो इसका इस्तेमाल करें, ठीक है, इसका इस्तेमाल कीजिए। तो ये सब जो है डिफ़ॉल्ट, ये स्क्रीन का साइज़ के हिसाब से अपने आप छोटा या बड़ा कम ज़्यादा होता रहता है। अगर आप मैनुअली सेट कर देंगे, अगर आप इसको मैनुअली सेट कर देंगे 200, तो ये 200 ही रहेगा, ये अपने आप छोटा बड़ा नहीं होगा। अगर आप इसको डिफ़ॉल्ट कर देते हैं तो ये अपने आप छोटा बड़ा कैसे भी हो सकता है, अपने हिसाब से छोटा बड़ा ये हो जाएगा। आपको ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, जब भी आप ऐप बनाएंगे ना, ज़्यादा से ज़्यादा आप एक काम कीजिएगा, ये जो है ये दोनों का इस्तेमाल कीजिएगा, इसका कम इस्तेमाल कीजिएगा। ये दोनों का इस्तेमाल से ही पूरा का पूरा बन जाएगा, ये दोनों और ये, और एक जो है ये वाला, ये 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 दोनों, इसका इस्तेमाल कीजिए, इसका इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। मैंने इसके बारे में पहले से वीडियो बना के रखा है यार, तो शायद आपको समझ में आ रहा होगा। और जो टेक्स्ट का इस्तेमाल करेंगे ना, टेक्स्ट व्यू का, तो उसका जो साइज़ है दोस्तों उसको आप कम, कम से कम रखिए, ठीक है। साइज़ जो है ना, टेक्स्ट व्यू लेते हैं, टेक्स्ट व्यू, इसका जो टेक्स्ट का साइज है इसको आप कम रखिए, 10, 11, 12, इससे ज़्यादा ना करें। ओके दोस्तों, आपको समझ में आ रहा होगा ना, जो जब भी आप लीनियर को बाहर की तरफ इस्तेमाल करेंगे ना, आउटसाइड लीनियर्स को आप मैनुअली सेट ना करें, है ना दोस्तों, पूरा का पूरा एप्लीकेशन बन जाएगा, आपको मैनुअली सेट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। मैं मतलब देखिए, ये दोनों का इस्तेमाल करके ही आप पूरा का पूरा एप्लीकेशन बना सकते हैं, ये हो सकता है, पॉसिबल है, लेकिन आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। हाँ ठीक है, बहुत सारे भाई लोग क्या करते हैं, यहाँ से मैनुअली सेट कर देते हैं, तो ऐसा ना करें। बहुत सारे मोबाइल में सपोर्ट नहीं करेगा, सपोर्ट कर जाएगा लेकिन आपका एप्लीकेशन जो है ना आधा अधूरा दिखेगा। और एक बात दोस्तों, ये भी आपको मालूम होना चाहिए, सभी मोबाइल में जो फ्रंट का साइज है ना वो अलग-अलग रहता है, तो उसका भी आप ध्यान दीजिएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, आप इसको हटानिए, यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग का पर क्लिक कीजिए, डिस्प्ले सेटिंग का पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक आ, टेक्स्ट साइज या फिर फ्रंट साइज अलग-अलग टाइप से आपको मिलेगा। तो इसको अगर आप ज़्यादा, इसको आप ज़्यादा कर देते हैं तो आपका एप्लीकेशन कैसा होगा मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। आपका एप्लीकेशन में बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा। ये देखिए, मैं sketchware को ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम शो कर रहा है।
ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो टेक्स्ट है ना ये कट हो गया, थोड़ा सा कट हो गया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए सभी में आधा आधा कट हो गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर आपका मोबाइल में या फिर किसी दूसरे का मोबाइल में अगर फ्रंट का साइज ज़्यादा बड़ा है तो आप उसको कम करके देख सकते हैं। फ्रंट का साइज को आप कम करके ज़रूर देखिए दोस्तों, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, फ्रंट का साइज को आप कम करके चेक करके देख सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं ये बराबर, अभी बराबर ये आ गया। अब देख, अब आपको मैंने दिखा दिया। तो इस तरह का भी प्रॉब्लम आता रहता है जो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आ, बात करते हैं दोस्तों, ये है sketchware रेवोल्यूशन। ठीक है, रेवोल्यूशन ये वाला sketchware है दोस्तों। इसमें भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, एरर है। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो मेन प्रॉब्लम है ना वो एडमॉब का है। एडमॉब का अगर इसमें आप एडमॉब का एड यूनिट आईडी को इस्तेमाल करते हैं ना, एक मिनट, हाँ मैं बोल रहा था, इसका जो एडमॉब का एड यूनिट आईडी अगर आप इस्तेमाल करते हैं, आ, आपका आपका खुद का original ad ad unit ID आप अपना project में इस्तेमाल किए, उसके बाद आप इसमें एप्लीकेशन को बना लिए। लेकिन बनाने के बाद दोस्तों इसमें ऑटोमेटिकली एडमॉब का एड यूनिट आईडी चेंज हो जाता है। ठीक है, आपका रियल जो एड यूनिट आईडी है वो कट होके जो टेस्ट एडमॉब का एड यूनिट आईडी है वो ऐड हो जाता है। इसमें भी प्रॉब्लम है और बहुत सारे project जो है ना दोस्तों ये रन नहीं होता है। इस तरह से अगर रन करेंगे ना तो रन बटन काम नहीं करेगा। अगर रन होगा, रन होने के बाद ना लास्ट में कट हो जाएगा। और बहुत तरह बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं भाई, कैसे बताऊं, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा बताते बताते। तो दोस्तों इस तरह इस तरह से प्रॉब्लम है, रन करते करते रन नहीं होगा, कट कट हो जाएगा। एडमॉब का ऐड का इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर रन नहीं होगा। एडमॉब को बंद कर देंगे तो कम्प्लीटली रन हो जाएगा। और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स एरर है। जो मेन प्रॉब्लम्स था दोस्तों मैंने आपको बता दिया इस वीडियो में। अगर आपके साथ इस तरह का प्रॉब्लम आता रहता है तो कृपया करके कमेंट <laughs> ना करें, क्योंकि मैं भी कुछ नहीं कर सकता, मेरे को भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है। ठीक है, इसीलिए ये वीडियो मैंने बना दिया। भाई लोग कमेंट करते रहते हैं भाई इस तरह का प्रॉब्लम है, ऐसा प्रॉब्लम है, वैसा प्रॉब्लम है। तो जो जो मेन प्रॉब्लम है जो सभी को सभी के मोबाइल में आएगा तो मैंने आपको बता दिया दोस्तों। ठीक है, ये जो जो प्रॉब्लम है तो ये प्रॉब्लम कॉमन है, ये आएगा। तो नया अपडेट आने तक वेट कीजिए, तब तक सब ऐसा ही चलता रहेगा। ठीक है, तो जो जो था मैंने आपको बता दिया।
हाँ दोस्तों, अगर आपको समझ में नहीं आया ना तो आप वीडियो को दोबारा देख लीजिए। और अगर आप नया है sketchware में app development सीख रहे हैं तो आपको मेरा वीडियो लिस्ट का पुराना वीडियो देखना पड़ेगा। प्लेलिस्ट में आपको
जो सिखाने के लिए जो वीडियोस है, जो ट्यूटोरियल्स है, उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद आप सीख जाएंगे एप्लीकेशन बनाना, गेम बनाना, ठीक है। तो बस वीडियो में यही कुछ बताना था, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सारे कमेंट मेरे पास आते रहते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपना दोस्त लोग, फ्रेंड लोग सभी के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, घंटी बटन को याद करके प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई इस तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस अपलोड करूंगा तो तुरंत ही आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया जबरदस्त इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। दोस्तों बाय बाय।